का कोई तोड़ नहीं है, त्रिवेंद्र सिंह रावत का कोई तोड़ नहीं है।
ठीक है,
हाँ, कोई भी कैंडिडेट आ जाओ इनके सामने कोई तोड़ नहीं है उसका।
ठीक है, umesh kumar वर्सेस त्रिवेंद्र, बेटर कौन है?
नहीं, वो तो बीजेपी के कैंडिडेट हैं, तो त्रिवेंद्र सिंह बैठे।
अच्छा, तो अच्छा, आप लोग मतलब जब वो, वो मतदान करने जाते हैं तो क्या देखते हैं, मोदी का चेहरा या पार्टी का चिन्ह या फिर आप कैंडिडेट?
हम तो मोदी जी और कमल का फूल।
मोदी को दे है जी, आँख आँख मीच के बिल्कुल मोदी को मोदी, और किसका चेहरा नहीं हम देखते हैं।
मोदी को देख के ही चले हर कोई, कोई भी कैंडिडेट हो, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, चाहे एक पेड्डे को कर दो, वोट मोदी के नाम से जाओ।
वही
तो ध्यान देने की जरूरत है। हाईवे तो इतने बन गए, हाईवे में तो कोई दिक्कत नहीं है, बड़े बड़े हाईवे बनवा दिए मोदी जी ने, और पीएम मोदी से अच्छा कोई नहीं है, क्योंकि देश जो है मोदी जी के कर कमलों द्वारा ही आगे बढ़ा। आज से सत्तर साल पहले कांग्रेस की सरकार थी, सड़कें बहुत टूटी हुई थी।
सौ परसेंट narendra modi,
सौ परसेंट narendra modi. Uttarakhand tak की चुनावी यात्रा आ पहुंची है haridwar लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत भगवानपुर विधानसभा क्षेत्र के इस गांव में रोहाल की दयालपुर जिसका नाम है, और यहाँ के जो ग्रामीण स्थानीय लोग हैं उनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कि वो आखिरकार प्रधानमंत्री किसे बनते हुए देखना चाहते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर आ, क्या कुछ प्रॉब्लम्स यहाँ पर देखते हैं, क्या कुछ विकास कार्य यहाँ पर हुए हैं, ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपसे बात करना चाहूँगी, आप थोड़ा सा बताइए कि देश का जो प्रधानमंत्री है आप किससे लगता है कि कौन होना चाहिए? पसंद narendra modi जी बनेंगे।
narendra modi जी बनेंगे।
अच्छा ठीक है, आपके पास आऊँगी, आप बताइए कौन देश का पीएम होना चाहिए आपके हिसाब से?
प्राइम मिनिस्टर यही होना चाहिए।
यही, आप बताइए।
नरेंद्र narendra modi जी।
अच्छा, और बाकी सब आप लोग की क्या एक एक करके? अच्छा, तो यहाँ पे देखिए सबकी एक ही एक कह सकते हैं पसंद है, प्रधानमंत्री narendra modi कंटिन्यू यहाँ पर रखें। हाँ जी,
सौ परसेंट narendra modi,
सौ परसेंट narendra modi. ठीक है ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पर हम आए तो हम जानना चाहेंगे कि यहाँ की जो प्रॉब्लम्स हैं वो क्या कुछ है। आपको लगता है कि पिछले अगर पाँच सालों की बात करें तो यहाँ पर कुछ विकास कार्य हुए हैं या नहीं हुए हैं जो आपको लगता है कि होने चाहिए, जो भी आपके सांसद बनते हैं उनको उन समस्याओं पर काम करना चाहिए, तो एक एक करके आप थोड़ा बता सकते हैं।
काम तो बहुत हुए हैं सड़क के उसमें मामले में बहुत काम हुए हैं, लेकिन Uttarakhand के हिसाब से जो हमारा एक बहुत बड़ा मुद्दा है कि जो बिजली यहाँ पर बहुत महंगी हो गई है, थोड़ा सा उसमें भी अगर सरकार ध्यान दे तो बहुत अच्छा। बाकी तो डेवलपमेंट तो काफ़ी है।
ठीक है, आप बताइए।
बस मेरे हिसाब से तो मैं फौजी आदमी हूँ तो इसलिए सही रूप में बता नहीं पाऊँगा। <laughs> और जो इस टाइम चाल पार्टी हमारी जो काम है ये बहुत अच्छी है और इसके माध्यम से ही हम आगे बढ़ रहे हैं।
आप बताइए किस तरह की यहाँ पे आपको लगता है कि ऐसी समस्या है जो जो भी सांसद बने वो ठीक करे?
जी, मेरी तो यही समस्या है, जो गांव के ट्यूबवेल है ना खासकर यहाँ, उनकी बिजली फ्री होनी चाहिए। यह मुख्यमंत्री जी की तक मेरी बात पहुँचाइए।
ठीक है, बिजली फ्री हो, ठीक है।
ये जो बिजली फ्री हो,
आप बताइए, आपको क्या लगता है कि क्या कुछ यहाँ पे आ, काम करने की ज़रूरत है? आपको क्या लगता है कि पिछले पाँच साल में मोटे मोटे कोई यहाँ पे विकास कार्य हुए हैं या नहीं हुए हैं?
वास्तव में विकास के कार्य तो बहुत हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार में विकास के कार्य तो इतने हुए हैं कि ए से लेकर जेड तक की जितने ज़्यादा गिनवाए जाए, लेकिन वास्तव में फिर भी कुछ ना कुछ मुद्दे रह जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
इस क्षेत्र में जितनी फैक्ट्रियां लगी हैं उनमें स्थानीय युवकों को इतने रोजगार मिले हैं और प्रत्येक युवा अपने रोजगार से अपने परिवार की का जीवन पोषण कर रहा है।
हम्म हम्म
लेकिन कुछ सड़कों की थोड़ी दिक्कत है। हाईवे बहुत अच्छे बना रही हैं, लेकिन जो स्थानीय सड़कें हैं, जो गांव की सड़कें हैं, उनका थोड़ा थोड़ा अभी जो डेवलपमेंट होना है वो थोड़ा कम है।
हम्म ठीक है।
इसके लिए सरकार थोड़ा सा
यहाँ पे जो योजनाएं होती हैं केंद्र की, वो यहाँ तक गांव तक पहुँच पा रही हैं? आप प्रधान हैं इनके? आप हैं?
नहीं वो।
नहीं
अच्छा, आप ही हैं, तो आप बताइए, फिर आपके पास आती हूँ।
नहीं पहुंच रही, लेकिन इतनी नहीं पहुंचती जितनी जिससे लोग संतुष्ट हो जाए, इतनी नहीं पहुंचती है, कम ही पहुंचे।
जी अच्छा, ठीक है, आप बताइए।
देखो, योजनाएं तो भारतीय जनता पार्टी ने जितनी भी योजनाएं चला रखी है, काफ़ी अच्छी अच्छी योजनाएं हैं और ऐसा नहीं विकास भी बहुत विकास हुआ है।
हम्म हम्म
लेकिन जैसा प्रधान जी ने बताया, हमारे मंडल अध्यक्ष ने उन्होंने बताया, जो ग्रामीण क्षेत्रों में जो छोटी छोटी लिंक सड़कें हैं, एक तो उन पर काम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, उन पर ध्यान देने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म
हाईवे तो इतने बन गए, हाईवे में तो कोई दिक्कत नहीं है, बड़े बड़े हाईवे बनवा दिए मोदी जी ने, और पीएम मोदी से अच्छा कोई नहीं है, क्योंकि देश जो है मोदी जी के कर कमलों द्वारा ही आगे बढ़ा।
ठीक है। हम्म
आज से सत्तर साल पहले कांग्रेस की सरकार थी, सड़कें बहुत टूटी हुई थी और बिजली की समस्या भी बहुत ज़्यादा थी। आज बिजली चौबीस घंटे है, बिजली की समस्या थोड़ा सा एक यही है किसानों में।
हम्म
हमारा जो बड़ा भाई है उत्तर प्रदेश, उसके उसमें वहाँ पर जो है बिजली ट्यूबवेलों के लिए किसानों की फ्री कर दी गई है, क्योंकि जब सारी चीज़ें Uttarakhand उत्तर प्रदेश को देख कर करता है तो बिजली के दाम भी उसी हिसाब से करने चाहिए।
हम्म यहाँ पे भी आपने नहीं किया। हम्म
जैसे हमारे यहाँ किसान है, हमारे यहाँ Uttarakhand में बहुत कम किसान है जिनके पास बिजली के ट्यूबवेल है, बहुत कम है।
हम्म
यूपी में तो बहुत क्षेत्र है, वहाँ नहरी नहरी का इलाका बहुत कम है। हमारे यहाँ नहरी क्षेत्र काफ़ी है, ऊपर पहाड़ों में ट्यूबवेल नहीं है। जिला haridwar और उधम सिंह नगर दो ही जिले ऐसे हैं, उनमें भी हाफ हाफ, पूरे नहीं में भी, उनमें भी हाफ हाफ ऐसे हैं जिनमें ट्यूबवेल है।
हम्म
तो हमारी हमारी सिर्फ यही है किसानों की ट्यूबवेल की बिजली ट्यूबवेल की बिजली किसान को फ्री मिलनी चाहिए।
ठीक है, मतलब बिजली किसानों के लिए बिजली थोड़ी फ्री, ट्यूबवेल की बिजली, ठीक है,
बाकी मोदी सरकार के जितने भी काम है, जितनी भी तारीफ कर लो उतनी कम है।
ठीक है। अब थोड़ा सा मैं ये जानना चाहूँगी, जो यहाँ से फ़िलहाल दो प्रत्याशी अनाउंस हो गए हैं, एक तो कांग्रेस से जो है और आपकी एक निर्दलीय से यहाँ से umesh kumar, और कांग्रेस ने तो अभी नहीं किया है, बीजेपी से त्रिवेंद्र सिंह रावत।
कांग्रेस का नहीं हाँ हाँ हाँ
तो फिलहाल हम इन्हीं दो प्रत्याशियों पर थोड़ा सा बातचीत कर लेते हैं कि त्रिवेंद्र सिंह और umesh kumar, ये दोनों ही कैंडिडेट आपको कैसे लगते हैं?
हम्म
आपको लगता है कि इनमें से कौन आ, मतलब आएगा तो वो ज़्यादा बेहतर विकास करेगा, एज अ लीडर किसे आप बेहतर समझते हैं? मैं
त्रिवेंद्र सिंह का कोई तोड़ नहीं है, त्रिवेंद्र सिंह रावत का कोई तोड़ नहीं है।
हम्म ठीक है, मतलब
हाँ, कोई भी कैंडिडेट आ जाओ इनके सामने कोई तोड़ नहीं है उसका।
ठीक है, umesh kumar वर्सेस त्रिवेंद्र, बेटर कौन है?
नहीं, वो तो बीजेपी के कैंडिडेट हैं, तो त्रिवेंद्र सिंह बेटर।
अच्छा, तो अच्छा, आप लोग मतलब जब वो वो मतदान करने जाते हैं तो क्या देखते हैं, मोदी का चेहरा या पार्टी का चिन्ह या फिर आप कैंडिडेट?
हम तो मोदी जी और कमल का फूल।
मोदी को दे है जी, आंख मीच के बिल्कुल मोदी को मोदी, और किसका चेहरा नहीं हम देखते हैं।
मोदी को देख के ही चले हर कोई। हाँ। कोई भी कैंडिडेट हो, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, चाहे एक पेड्डे को कर दो, वोट मोदी के नाम से जाओ।
वही लेकिन थोड़ी सी एक प्रॉब्लम और हमारे यहाँ, ये इंडस्ट्री एरिया ये बना है, जो लोकल की प्रॉब्लम है, ये ऊपर की प्रॉब्लम नहीं है, नीचे स्तर की है। उस इंडस्ट्री एरिया का सबका पानी इधर को ले आकर इधर को ले आकर सारा हमारे गांव में छोड़ दिया, जो बहुत गलत है। और ये एक विधायक के स्तर से ही सब कुछ हो रहा है। ये उधर का इसमें है, उधर नदी नज़दीक है, ये सारा पानी उधर डाइवर्ट हो सके। यहाँ बदबू इतनी आवेगी कि हम इसमें गाँव में रहना भी भारी हो जाएगा। हमारा मेन प्रॉब्लम है हमारी ये।
ठीक है,
इधर से नाला एक और आ रहा।
और जानना चाहूंगी, यहाँ पे थोड़ा सा आ जाऊंगी, umesh kumar वर्सेस त्रिवेंद्र सिंह रावत, कौन बेटर रहेगा?
त्रिवेंद्र
त्रिवेंद्र सिंह रावत। क्या रीजन क्या है? क्यों?
मोदी मोदी।
अच्छा, मोदी के चेहरे पे, मोदी के चेहरे पे। आप लोग भी थोड़ा सा यूथ भी है हमारे बीच में, आप बताइए आपको कौन बेटर कैंडिडेट लगता है, umesh kumar या त्रिवेंद्र सिंह रावत?
मैम, जैसे कि देख पा रहे हैं कि जो त्रिवेंद्र सिंह रावत हमारे पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, तो उनको तो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस भी है और दो वो भी मोदी जी के नेतृत्व में कार्य कर रहे हैं। तो umesh kumar तो नया चेहरा है, इनको तो कोई जानता भी नहीं है। मोदी है तो घर घर मोदी, हर घर मोदी।
ठीक है, आप युवा हैं, आप बताइए आप आ, किस तरह की प्रॉब्लम अपने क्षेत्र में यहाँ पर देखते हैं? मुख्य रूप से जो मोटी मोटी कोई प्रॉब्लम ऐसी है या, या फिर आपको ऐसा लगता है कि कोई ऐसे कार्य हैं जो यहाँ पे होने चाहिए, जो भी सांसद बनेगा वो इन कार्यों को करे, कुछ ऐसा दिमाग?
जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि जो बड़ी सड़कें हैं वो तो एक अच्छे लेवल से बन पा रही हैं। गांव का जो एक मतलब कुछ गांव हैं जो सड़कों से मेन सड़क से हटके होते हैं, उनकी जो सड़कें वो अच्छी भी नहीं है, उनकी कंडीशंस वगैरह।
सड़कें ठीक होनी चाहिए। ठीक है, आप अंकल जी थोड़ा सा बताइए, यहाँ पे आ जाइए कि जो दो कैंडिडेट हैं उनमें से आपको बेटर कौन लगता है?
त्रिवेंद्र सिंह रावत।
यहाँ तो देखिए मतलब मोदी लहरी चल रही है। ठीक है, आप बताइए पीछे आप आ जाइए। मोदी लहर,
मोदी लहर, मोदी लहर।
तो कैंडिडेट कोई भी होगा, आप वोट किससे करेंगे?
मोदी मोदी।
भाई
हाँ। जब मुख्यमंत्री थे, हाँ। Uttarakhand देश का एकमात्र राज्य है जहाँ प्रत्येक व्यक्ति के लिए आयुष्मान कार्ड उपलब्ध है। यहाँ पर गरीब हो अमीर हो, वरना क्या होता था कि जो लोग मतलब जो बी पी एल से नीचे कैटेगरी के थे उनके लिए आयुष्मान है। यहाँ प्रत्येक व्यक्ति को, चाहे गरीब है चाहे अमीर है चाहे छोटा है चाहे बड़ा, सबके लिए आयुष्मान कार्ड है। यह आयुष्मान त्रिवेंद्र सिंह रावत का एकमात्र सफलता और सबसे सर्वोत्तम सफलता। दूसरा, किसान के लिए जीरो परसेंट ब्याज पर ऋण उपलब्ध करा केवल त्रिवेंद्र सिंह रावत, एक लाख रुपए तक का ऋण जो है किसान के लिए पूरे देश में केवल Uttarakhand में लागू है।
एक लाख रुपए,
ये दो योजनाएं ऐसी जो और लोगों से उनको अलग करती है।
वही जैसे मैंने कहा कि आप लोग क्या देख के वोट करते हैं, तो आप लोगों ने कहा भैया मोदी मोदी, ठीक है, लेकिन क्या मुद्दे देख के आप लोग वोट करते हैं? मोदी जी ने ऐसे क्या काम किए हैं जिसको देखकर आपको लगता है कि मोदी जी बेहतर हैं आ, बाकी किसी और मतलब कैंडिडेट जो भी होगा, तो आप क्या मुद्दे देखते हैं, क्या क्या विकास कार्य ऐसे हैं जो आपको मतलब प्रभावित करते हैं?
देश की सुरक्षा देश की सुरक्षा बहुत मजबूत करी जी।
हम्म
पहले कांग्रेस टाइम में इस तरह हमारे सैनिक वहाँ एक एक सैंतालीस कंधे पर रखे थे और उनकर उन पर अब उनकर पत्थर मारो जाते थे लोग, और अब सीधा गोली तो जवाब दिया जा रहा उन्हें।
हाँ हम्म आप बताइए।
जो जो कश्मीर में पत्थरबाजी होती आज वो बंद होगी। तीन सौ धारा तीन सौ सत्तर हटा दी गई, जो आज तक कोई ये कह दी महबूबा मुफ्ती भी ये कह रही थी कि तीन सौ सत्तर हटा दी, वहाँ खून की नदियाँ बह जाएंगी, वहाँ किसी की एक चिट्ठी भी नहीं मरी।
हम्म हम्म
उसके बाद तीन सौ सत्तर हट गई और आज जो है वहाँ से मोदी मोदी हो रहा कश्मीर में भी। और हमारे सैनिक थे, हमारे सैनिकों को आज तक बुलेट प्रूफ जैकेट तक तो मिली नहीं, जूते तक तो मिले नहीं। और आज हमारे मोदी जी के शासन में जो है एक एक सैनिक इतना खुश है कि वो सीमा पर छाती अड़ाओ खड़ा वहाँ से। तो ये मोदी जी की देन है।
सैनिकों की देश की सुरक्षा, ठीक है।
हाँ,
आप बताइए, आप बताइए ताऊ जी भाई, आ, क्या मुद्दे देखते हैं, क्या विकास कार्य जो आपको लगता है मोदी जी ने किए हैं, तो क्योंकि उनके नाम पे आप वोट करेंगे तो ऐसा क्या किया उन्होंने जिससे आप प्रभावित हो उनसे?
एक तो पहली बात तो यही है सुरक्षा की। अगर हमारे पास दो लाख रुपए हैं और वो यहीं जाकर छीन लिए तो हम उसे क्या करें?
सुरक्षा दी है,
दूसरी सरकार को सुरक्षा इसमें है, हमारा पैसा सुरक्षित है, हमारी इज्जत सुरक्षित है, सबसे बड़ी बात तो यही है। और दूसरा ये है जो सड़कों का जाल बिछा दिया, यो एवरेज एक का गाड़ी अस्सी अस्सी किलोमीटर का दे रही, और पहले ढुक ढुक थोड़ी सी हमारी गाड़ी भी टूट गई और एवरेज भी कम और टाइम भी लगा था।
गाड़ी भी टूट गई, एवरेज भी कम और टाइम भी जो है ज्यादा लगता है। चलिए आप लोग बताइए थोड़ा सा, आप मोदी जी को वोट क्यों करेंगे?
मोदी जी को वोट हम इसलिए करते हैं कि यहाँ पी सी एस की परीक्षा, मैं अपने बच्चों के उस हिसाब से ही बोलूँगा, पी सी एस की परीक्षा यहाँ दस दस साल में होती थी।
हम्म हम्म
आज धामी जी की सरकार ने हर साल परीक्षा का वो न्योता दे दिया।
ठीक है, आप बताइए क्यों करेंगे सिर्फ?
मैं थोड़ा प्राइवेट स्कूल के लिए कहना चाहूँगा जी।
जी।
एक इनकी जो मनमानी है ना, ये बहुत ज़्यादा चलती है।
हम्म
फीस इनकी पाँच दस परसेंट हर साल बढ़ाते हैं ये, ट्रांसपोर्ट का वैसे ही बढ़ता है, ठीक है।
हम्म हम्म
और एक इनका हर महीने का साल का एनुअल चार्ज, मेरा बच्चा है एल के जी क्लास में, उसकी बाईस सौ रुपये एनुअल चार्ज फीस है हर साल की, तो ये बहुत ज़्यादा है।
हम्म
और स्कूलों को देखते हुए भी कई जी इसका थोड़ा सही होना चाहिए।
प्राइवेट स्कूलों की फीस की मनमानी से आप आप लोग थोड़ा सा परेशान हैं। और कोई समस्या यहाँ पर आपको लोग लगता है कि जो भी सांसद बने वो ठीक करें? और भी समस्या सड़कों की आप लोगों ने बता दी, एक आपने बता दी जो बिजली को लेकर समस्या, एक तो ये आपने लोगों ने बता दी। एजुकेशन सिस्टम वगैरह यहाँ पे ठीक है, शिक्षा व्यवस्था वगैरह?
बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया।
अच्छा, और स्वास्थ्य को लेकर हम बात करें तो कोई बेहतर यहाँ पे कोई अस्पताल है?
ये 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 सब पूछ लो।
अच्छा, इधर इधर आ जाइए थोड़ा सा। आप प्रधानमंत्री किससे बनते देखना चाहते हैं?
मोदी को देखे।
मोदी जी को?
हाँ।
अच्छा, मोदी जी को क्यों, कौन से काम उनके पसंद है आपको?
अरे सारी सुविधा मिल रही है, सम्मान निधि मिल रही है, बुढ़ापे पेंशन मिल रही है, और हाँ सब चीज़ मिल रही है।
अच्छा, पेंशन मिल रही है, सम्मान निधि मिल रही है, तो तभी आप लोग खुश हैं।
हाँ जी, हाँ जी,
ठीक।
और दूसरा राम मंदिर बनवा दिया इतना बड़ा जो मेन उसका वो था।
हाँ जी, वो वो, वो, वो बनवा दीजिए सारी सुविधा।
अच्छा, तो राम मंदिर बन जाने से आप सभी लोग खुश हैं?
बहुत बहुत खुश हूँ, बहुत बहुत खुश। जय श्री
जय।
तो राम मंदिर बन जाने से खुश हैं और यहाँ की समस्याएं भी इन्होंने बता दी और काफ़ी कुछ विकास कार्य भी हुए हैं, वो भी यहाँ पर तमाम जो यहाँ के ग्रामीण हैं उन्होंने बताया है। तो भगवानपुर से uttarakhand tak के लिए सरिता तिवारी की रिपोर्ट।